हेलो गाइस, मैं harsh और आ गया हूँ एक और नए वीडियो के साथ। और गाइस आज हमारे पास है नई वाली TVS की Ronin का टॉप मॉडल। और ये गाड़ी आप देखोगे ना भाई, आपको ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी देखने में। Ronin जो है एक अलग ही टाइप की गाड़ी देखने में लगती है। इस गाड़ी का पावर फिगर बहुत अच्छा है, माइलेज वगैरह काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, लुक जो है भाई काफ़ी बढ़िया है, रोड प्रेजेंस वगैरह इस गाड़ी काफ़ी अच्छी है। और इस गाड़ी में आपको ऐसे ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं ना जो कि आपको दूसरी गाड़ियों में इस सेगमेंट में नहीं मिलेंगे। बाकी कैसी लगी आपको गाड़ी ये चीज़ कमेंट में जरूर बताना। इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस भाई बहुत बढ़िया रखा गया है, जो कि भाई वन लाख सेवेंटी थ्री थाउजेंड से एक्स शोरूम स्टार्ट हो जाता है। इस गाड़ी में आपको more than six colour option मिल जाते हैं और बहुत सारे वेरिएंट्स भी मिल जाते हैं। बाकी अपन फ्रंट से बात करते हैं। फ्रंट में आप गाड़ी देखोगे तो आपको फ्रंट से गाड़ी कुछ ऐसी देखने में लगेगी, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने में लगती है। सामने जो है टी का कुछ ऐसा लोगो मिल जाता है, टी शेप का, जो कि TVS को रिजेंबल करता है। पूरा फुल एलईडी वाला हेडलाइट सेटअप मिल जाता है। जो टर्न सिग्नल है ये भी पूरे एलईडी वाले मिल जाते हैं। बाकी साइड में आप देख सकते हो ग्रे ब्लैक कलर की जो है मेटल की जो डिज़ाइन वगैरह करी गई है इसके हेडलाइट के साइड में, वो चीज़ आपको मिल जाती है। बाकी मीटर कंसोल जो है काफ़ी छोटा सा, काफ़ी कॉम्पैक्ट सा यहाँ पे आपको मिल जाता है। साइड मिरर का डिज़ाइन जो है पूरा ओवल शेप का मिल जाता है। बाकी आपको इसमें यूएसडी फोर के देखने को मिल जाते हैं, जिसकी क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिल जाएगी। डुअल चैनल एबीएस मिल जाते हैं और इसमें आपको जो है कुछ ऐसा मडगार्ड देखने को मिल जाता है और मडगार्ड भी जो है पूरा मेटल का मिल जाता है। तो इसकी क्वालिटी वगैरह भी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। और इसमें आप देखोगे इसका डिस्क साइज़ वगैरह काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। लाइक इसमें आपको फ्रंट में 300 सौ mm का डिस्क ब्रेक मिल जाता है और रियर में जो है 240 mm का डिस्क ब्रेक मिल जाता है। ऑल टेरेन टाइप के आपको टायर मिल जाएंगे, जिसको आप जो है ऑन रोड ऑफ रोड कहीं भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें आपको काइंड ऑफ आपको कुछ ऐसे एलॉय व्हील का डिज़ाइन मिल जाता है। एलॉय व्हील का डिज़ाइन वगैरह आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा और इसमें आपको फ्रंट लुक वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। अपन चलते हैं इसके मीटर कंसोल की तरफ। तो सबसे पहले आप मीटर कंसोल देखो, काफ़ी बढ़िया देखने में लगता है। फुल डिजिटल वाला मीटर कंसोल है, क्यूएल प्लेसमेंट आपको यहाँ मिल जाता है। चाबी आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है। इसमें आपको राइडिंग मोड मिल जाते हैं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाले फीचर मिल जाते हैं और भी बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं, जिसके बारे में बात करूँगा। सबसे पहले मीटर कंसोल जब चालू होता कुछ ऐसा चालू होता है, साइड में पूरे आपको वार्निंग्स मिल जाती है और दोनों साइड में मोड की बटन मिल जाती है, जिससे आप जो और चीज़ों को टॉगल कर सकते हो। बाकी मीटर कंसोल के बाजू में भी आपको छोटी छोटी बटन मिल जाती है, तो आप बहुत सारी चीज़ों को देख सकते हो। इसमें आपको रेन और अर्बन मोड देखने को मिल जाता है और उसके साथ में मीटर कंसोल आप देख सकते हो, इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, जिसमें आपको नेविगेशन असिस्ट हो गया, कॉल एसएमएस अलर्ट हो गए, एस्टिमेशन ऑफ टाइम अराइवल हो गया और वॉइस असिस्ट जैसे फीचर मिल जाते हैं। बाकी इसमें आपको सर्विस ड्यू इंडिकेशन हो गया, स्लीपर क्लच हो गया, यूएसबी चार्जिंग हो गया, डिस्टेंस टू एम्प्टी हो गई, एवरेज फ्यूल इकोनॉमी हो गई और भाई बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाते हैं। बाकी कैसे लगे आपको फीचर ये चीज़ बताना। स्विचेस की क्वालिटी वगैरह काफ़ी अच्छी मिल जाएगी और स्विचेस इस गाड़ी में बहुत सारे मिल जाते हैं, थोड़ा सा ऐसे मैच्ड अप लगते हैं लेकिन काफ़ी बढ़िया है। एडजस्टेबल वाले आपको लीवर देखने को मिल जाते हैं, जो कि अच्छी चीज़ है। मतलब ज़्यादा आपको ऐसे चाहिए, लेवरेज चाहिए तो अपने हिसाब से आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आप देखोगे तो आपको इंजन का स्विच हो गया, अपना यहीं पास से इलेक्ट्रिक स्टार्ट का स्विच मिल जाता है, ये चीज़ है। बाकी इसमें बार एंड वगैरह देखने को मिल जाता है, जिसकी क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। और इसका हैंडल बार जो है थोड़ा सा इसे ऊपर की तरफ रेज्ड है, जिसकी वजह से आपको एकदम अपराइट वाला सिटिंग पोस्चर मिलेगा, जो कि आपकी लॉन्ग राइड को बहुत कंफर्टेबल बनाएगा। इसमें टैंक आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है जो कि नियरली 14 लीटर के आसपास का है। TVS का आपको यहाँ पे कुछ ऐसा हॉर्स का लोगो मिल जाता है और ये dual tone finish वाली गाड़ी, क्योंकि भाई टॉप मॉडल है तो ऑब्वियसली रहेगी, तो इसकी पेंट फिनिश वगैरह आपको काफ़ी पसंद आएगी। हालांकि इसके बेसिक वाले में जो आपको ब्लैक कलर वगैरह मिलता है उसका वीडियो भी मैंने बना रखा, वो भी आप देख सकते हो। कलर क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। इसमें आप देखोगे फ्यूल कैप का डिज़ाइन काफ़ी अलग सा आपको देखने मिल जाएगा, जो कि आपको काफ़ी अलग भी लगेगा और काफ़ी पसंद भी आ जाता है। साइड में आपको Ronin यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाता है, बाकी TVS वगैरह आपको यहाँ पे नीचे इंजन में लिखा हुआ मिल जाता है। Ronin जो है पूरा आपको थ्री में लिखा हुआ मिल जाता है। उसके साथ इस गाड़ी में कुछ ऐसा आपको इंजन मिल जाएगा। इस गाड़ी में जो है काफ़ी बढ़िया इंजन मिल जाता है 225 सीसी का, जो कि भाई 20.4 पीएस की पावर और 19.93 न्यूटन मीटर का आपको टॉर्क निकाल कर देगा। तो गाड़ी का पावर फिगर बहुत अच्छा मिल जाता है। रेडिएटर आप देख सकते हो, आपको कुछ यहाँ पे ऐसा रेडिएटर देखने को मिल जाता है। बाकी इसमें आप इंजन काउल भी देख सकते हो और इसके इंजन काउल की क्वालिटी वगैरह आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। लेग गार्ड वगैरह लगा हुआ मिल जाता है, जिससे आपकी जो है सेफ्टी वगैरह थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाती है, मतलब बढ़ जाती है। और इस गाड़ी का जो नियरली वेट है 160 केजी के आसपास का आपको देखने को मिल जाता है। और इसका जो इंजन में अगर आप देखोगे तो काइंड ऑफ आपको एयर कूल टाइप के भी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि रेडिएटर के अलावा भी लगे हुए हैं, जिसकी वजह से इंजन वगैरह आपका हीट नहीं होगा ज़्यादा। पाँच गियर इस गाड़ी में देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे आपको मेटल की एक्स्ट्रा प्लेट्स वगैरह देखने को मिल जाती है, जो कि अच्छी चीज़ है, मतलब आपका डायरेक्ट इंजन में पैर नहीं जाएगा। फुटरेस्ट वगैरह की क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी लगेगी। बाकी इसमें आप देखोगे जो चेन कवर है भाई, ये काफ़ी क्लेवर फीचर है इसका, मतलब काफ़ी अलग सा देखने में लगता है। कुछ ऐसा चेन कवर देखने को मिल जाता है भाई, बहुत फ्यूचरिस्टिक बनाया गया इस चीज़ को सच में। इसमें आपको यहाँ पे क्यूएल प्लेसमेंट मिल जाता है, सीट वगैरह भी अपनी ओपन हो सकती है। बाकी सारी गाड़ी का डिज़ाइन काफ़ी आपको अच्छा मिल जाएगा। 795 mm के आसपास की सैडल हाइट देखने को मिल जाती है और सीट जो है काफ़ी अच्छी है, बीच में आपको बेल्ट भी मिल जाता है। ग्रैब रेल पूरे आपको मेटल के मिल जाते हैं, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के। और रियर वाला टायर वगैरह भी जो है काफ़ी बढ़िया ग्रिप के साथ में आ जाता है। रियर में आपको मैं टायर साइज आप बता देता हूँ। सबसे पहले इस गाड़ी की टेल लाइट देखो, टेल लाइट काफ़ी अच्छी देखने में लगती है, ऐसे कस्टमाइज टाइप की मिलेगी। टर्न सिग्नल वगैरह पूरे एलईडी वाले मिल जाते हैं। TVS आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाता है। बाकी इसमें बॉडी कलर वगैरह जो है काफ़ी ज़्यादा सही किया गया, मतलब ऑरेंज कलर का टाइप है थोड़ा सा ये, तो ये चीज़ काफ़ी आपको पसंद आएगी। मडगार्ड के नीचे जो है यहाँ पे नंबर प्लेट लाइट वगैरह आपको लगी हुई मिल जाती है। और रियर का जो है लुक कुछ ऐसा आ जाता है। बाकी आप इसमें देखोगे साइलेंसर काफ़ी बड़े साइज़ का मिल जाता है और इसका एग्जॉस्ट नोट बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आएगा। रियर में आपको 130 बाई 70 बाई 17 सेक्शन के टायर मिल जाते हैं, डुअल चैनल एबीएस मिल जाते हैं। और इसमें आप देखो भाई एक चीज़ है, इसमें आपको एबीएस जो क्या बोलते हैं अपना ब्रेक लीवर वगैरह है ना, इसके ऊपर डिस्क वगैरह जो है इसके ऊपर भी आपको फाइबर की कवरिंग देखने को मिल जाती है, जो कि अच्छी चीज़ है। रियर में आपको 240 mm का आपको डिस्क साइज मिल जाता है, मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाते हैं और इसके सस्पेंशन की क्वालिटी वगैरह आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। बाकी इस साइड से आप इंजन वगैरह देखोगे तो इंजन वगैरह कुछ आपको ऐसा देखने को मिल जाएगा। बाकी एक ओवरऑल वेट जो है इस गाड़ी का वन सिक्सटी के के आसपास का का वेट भी देखने को मिल जाता है। बाकी कैसी लगी आपको ये गाड़ी भाई, सबसे पहले कमेंट में ये चीज़ बताओ।
भाई साहब ये जो गाड़ी है ना, ये भाई अगर मैं एक चीज़ बताऊं आपको, अच्छे प्राइस में एक अच्छी बाइक चाहिए जिसको आप ऑफ रोड में चला सको, ऑन रोड यूज़ कर सको, उसको मतलब आप जो है क्रूजिंग में भी यूज़ कर सको, स्पोर्ट्स बाइक के जैसे भी यूज़ कर सकते हो, मतलब जैसे पावर फिगर वगैरह भी मिल जाए, माइलेज भी मिल जाए, मतलब सभी चीज़ें जो है आपको एकदम एक्यूरेट मिल जाए। तो ये गाड़ी ना सच में काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकती है, क्योंकि इस गाड़ी का प्राइस मेरे को बहुत पसंद आया। लाइक इसका प्राइस जो है one lakh seventy three thousand rupees से स्टार्ट हो जाता है। मोर देन सिक्स कलर ऑप्शन मिल जाते हैं आपको, डिफरेंट वेरिएंट मिल जाते हैं, उसके साथ में आपको डुअल चैनल एबीएस मिल जाता है, राइडिंग मोड देखने को मिल जाते हैं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, स्लीपर क्लच जैसे फीचर मिल जाते हैं। बाकी लुक में गाड़ी बहुत ज़्यादा हैवी, काफ़ी बढ़िया देखने में भी लगती है और इसमें दो लोग बहुत आराम से बैठ के चलेंगे। तो ये गाड़ी जो है मेरे को काफ़ी बढ़िया ऑप्शन लगती है। बाकी इस गाड़ी को लेना चाहते हो सबसे पहले एजेंसी जा करके देखो, चला करके देखो, फिर डिसाइड करो, तो आप लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। कैसी लगी आपको वीडियो ये चीज़ कमेंट में बता देना। मिलते हैं बने एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।